असलाम अलेकुम दोस्तों आज हमारा टाफ है constant qualifier c++ में क्या है c++ में constant qualifier किसे कहते हैं और यह हम किसलिए इस्तिमाल करते हैं constant keyword c++ में इसलिए इस्तिमाल होती है कि constant variable name है और इसकी value सारे program के लैब तक वह value change नहीं होती तो इसलिए हम constant इस variable को declare करते हैं कि क्योंकि इसकी value change नहीं हो सकती है अगर हम खंती से इसे change करते हैं तो compiler error message देगा इस वजह से constant keyword c++ की development आया है constant जब हम किसी variable को constant declare करते हैं तो वह declare करते वक्त इसके साथ constant keyword लगाना पढ़ेगा अगर बात में लगाएंगे तो compiler error देगा क्योंकि वह value constant पहले से ही हैं और कभी value change नहीं होगी तो इस वजह से शुरू ही से आप constant declare करेंगे बात में इसका कोई पैदा नहीं है क्योंकि प्रोग्राम के लाइब तक इसकी value chain नहीं होती इस वजह से अगर शुरू ही से constant declare की तो कोई problem भी नहीं है और असान होगा for readability और understoodability यहाँ पर हमारे साथ एक quote है जिसमें हमने constant keyword की इस्तिमाल की है और एक variable की एक in data की variable लिए हमने और वह constant लिए है तो फिर बात में इसका data लिका है और फिर इसका variable name लिका है और इसको value भी हमने assign किया है कि 86 इसका साथ प्रोग्राम तक value होगी जब हमने यह variable constant declare की है तो यह programmer को जो है गलती से change करना इसकी value को यह compiler इसे error देगा और वो problem इसे नहीं आएंगी क्योंकि logical error है और जब हम किसी variable की जो वीडियो चेंज करते हैं यह logical error है और पिर हमारे साथ जवाब गलत आता है क्योंकि हमने गलती कि है compiler को गलती पता नहीं हो दी तो इस वजह से जब हम हमें पता होता है कि यह variable constant है और इसकी value constant है तो हम इसे constant declare करते हैं बात में जब हम गलती से इसकी वीडियो चेंज करते हैं क्योंकि बड़े-बड़े प्रोग्रामों में 25 सब्सक्राइब होती है और इसमें 1000 variable हम define करते हैं तो बात तो पिर वह हम confused हो जाते हैं कि यह variable किस देता किस देता सारे variable के नाम याद करना कि compiler जो error देगा तो उसमें constant लिखा होगा कि यह variable constant है तो हमें sign से पता चल जाएगा यहाँ पर हमारे साथ जो हमने इसे dollar rate equal to 123 मतलब यह error है क्योंकि इसकी value की change करने की कोशिश हमने कि तो जब यह code execute होगा तो compiler error देगा क्योंकि line 2 में हमने यही पर dollar rate constant 86 लिखा है और बात में हमने हमने इसको change की है 123 तो यह यह variable जो है compiler इस पर error देगा और इसका मतलब है खेषड़िपाइन एक free-pricer direct जो है खेषड़िपाइन के बाद हम variable define करते है data type उसकी data type की जहाँ से और उस variable की जो value होती है वह हम खेषड़िपाइन के बाद लिखते है जब इसको declare करके इसके इसकी वीडियो लिखते हैं और यह सारे program constant वीडियो जो हम उपर मतलब header pipe के सास्थ लिखते हैं हमें advance में पता होता है कि हमारे साथ यह value इस्तिमाल होंगी और इसकी video constant है वह variable इस्तिमाल होंगे और इसकी video constant है तो हम उसे header pile में इस्तिमाल करते हैं HD find इसका pre-pricer direct यो है तो यह इसके भी बराबर है constant variable यह हम declare करें यह यह दोनों एक ही चीज़ है और इसका मतलब भी एक ही है और इसके वीडियो जब हम change करते हैं तो कमफाइदर एर्र देगा अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को अप्मारा नेक्स ट्रापिक होगा टाइब केस्टिंग अफ्रेटर इंशाल्ला दाना तिंक्स फार वाचिंग